शाही पनीर बनाने के लिए मैंने लिया है 200 ग्राम चौकून शेप में कटा हुआ पनीर हम एक मसाले का पेस्ट बनाएंगे तो इसके लिए मैंने लिया है एक इंच द्रक छिला हुआ आठ लेसन चिली हुई, दो मीडियम साइज के टमाटर कटे हुए, दो मीडियम साइज के प्याज कटे हुए, चार बादाम, दस से बारा काजू, इन्हें मैंने अलग रखा है क्योंकि इन सारी चीजों का हमें पेस्ट बनाना है थोड़े से गरम मसाला ले लेंगे, उसमें एक बड़ी लाइची, दो छोटी लाइची, इन दोनों को मैंने तोड़ लिया है, आधे इंच दालचिनी और दो लवंग दही हम लेंगी एक तिहाई कप, इसी यूज करने से पहले थोड़ा फेट लेंगे फ्रेश क्रीम मैंने लिया है, दो बड़े चम्मच, आप चाहे तो दूद की मलाई भी यूज कर सकते हैं हल्दी पाउडर एक तिहाई छोटा चम्मच, लालमिच पाउडर आधी छोटी चम्मच, धनिया पाउडर एक तिहाई छोटा चम्मच, जीरा पाउडर एक तिहाई छोटा चम्मच, गरम मसाला पाउडर आधी छोटी चम्मच, नमक स्वात के अनुसार, cooking oil हम लेंगे दो बड़े चम्मच और थोड़ा सा केसर लेंगे garnish के लिए यह optional है सबसे पहले gas on करके उसमें प्रेशर कुकर गरम करेंगे फिर हम इसमें डालेंगे ये लेसुन, अद्रक, टमाटर, प्याज, बादाम और काजू जिसका हमें paste बनाना है उन सारी चीजों को मैंने प्रेशर कुकर में डाल दिया है तेल बिल्कुल नहीं डाला है इसे कम से कम डेढ़ से दो मिनट के लिए हम सौटे कर लेंगे ये देखें ये टमाटर थोड़ा सा सौफ्ट हो गया है अब हम इसमें पानी डाल देंगे एक ग्लास पानी डालने के बाद मिला दें अब प्रेशर कुकर का धकन बंद करके हम इसे दो सीटी तक पकाएंगे ग्यास का फ्लेम मैंने हाई रखा है ये दूसरी सीटी लग गई ग्यास को बंद करते और कुकर का टेंपरेचर थोड़ा सा ठंडा होने दे अब प्रेशर कुकर थोड़ा सा ठंडा हो गया है इसे खोल दे अब इस टमाटर प्याज वगेरा का हमें पेस्ट बनाना है तो इसके लिए मैं इसे एक ब्लेंडिंग जार में निकाल लूँगे इसे थोड़ा ठंडा करके ही पीसे गरम न पीसे ये मैंने पानी के साथ ही इसे निकाल लिया है लेकिन पानी को हम अलग कर देंगे ये पानी मैंने ग्लास में निकाल दिया इस पानी को हम बाद में यूज़ करेंगे और बाकी बच्छे हुए ये प्यास टमाटर को हम पीस लेंगे इसको ब्लेंड कर तक हम पानी नहीं डालेंगे ये मैंने मसाला पेस्ट बना लिया है ये देखे बस इसे अब अलग रख दे अब हम गयस अन करके उसमें एक पैन चढ़ाएंगे पैन के गरम होते ही उसमें ते Всем मैंने या पे दो वड़े चमश हम schemagya है तेल के गरम होस्ती ही उसमें ये खड़े गरम मसाले i डाल दे कोई भाइगे ताकि जो फ्लेवर है वो तेल में आ जाए अब हम इसमें हल्दि पॉडर दाल देंगे लाल्मीज पॉडर मैं हमेशा तेल में हली और लालमीज दालती हूं जिस्से की ग्रेवी का कलर बहुत ही अच्छा आता है ये देखेँ अब हम इसमें यह पिसा हुआ मसाला डाल देंगे गैस का फ्लेम यहां पर मैंने मीडियम रखा है मिला दे मसालों को यह देखिए यह जो लालमीज का कलर है वो इसके उपर आ रहा है और ग्रेवी का कलर बहुत ही अच्छा दिख रहा है अब ग्रैंडिंग जार में जो बचा हुआ मसाला है उसे भी यूज करें मसाला बिलकुल वेस्ट ना करें यह मैंने बचे वे मसाले को भी यूज कर लिया इसमें इन मिला दिया मैंने अब ये मसाले जो है वो हल्दी लाल मेच फगरा में अच्छी तरह मिक्स हो गए है तो इसमें हम बचे वे मसाले डालेंगे ये मैंने पहले इसमें धनिया डाला फिर जीरा पाउडर इसे भी मिला दें इसके साथ अब हम पैन को कवर करके इसे कम से कम दो मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे ये गैस का फ्लेम मैंने लो मीडियम कर दिया है दो मिनट बाद हम पैन का धकन हटाएंगे ये देखे अब इस मसाले में हमें दही डालना है तो उसके लिए पहले मैं गैस बंद कर दूँगी और मसाले को ठंडा करके डालूँगी तो यह मैंने गैस आफ कर दिया और मसाले को थोड़ा ठंडा होने देंगे अगर आप गरम मसालों में दही को डालते हैं तो दही जो है वो फट जाती है तो ये मैंने दही को फेट लिया थोड़ा और डाल दिया मसालों में मैं हमिशा गयास ओफ करके उसमें दही मिक्स करती हूँ ताकि वो फटे नहीं मिला दही से यह मैंने दही और मसालों को मिला दिया है अब हम गैस को वापस आउन करके यह पैन चढ़ा देंगे उस पे और दही को मसाले के साथ पका लेंगे इसे लगादार चलाते रहें यह है ऑगस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है यहाँ पे अब हम इसमेट पानी डालेंगे तो यह प्यास टेमाटर का जो पानी है वह मैंने यहाँ पे थोड़ा सा डाला अगर ग्रेवी बहुत ही ठीक है तो आप उसमें नॉर्मल पानी भी डाल सकते हैं उसे थोड़ा सा पतला करने के लिए ये मैंने मिक्स कर दिया इसे अब हम इसमें डालेंगे नमक नमक स्वाद के अनुसार डाले मिला दे नमक को ये मिला दिया मैंने अब पैन को कवर करके हम इसे एक मिनट के लिए लो फ्लेम पे पकाएंगे गैस का फ्लेम मैंने लो रखा है यहाँ देखिए एक मिनट बाद पैन का ढखकन अटाए मिक्स करें इसे ये जो हमारी शाही पनीर की ग्रेवी है वो रेडी हो चुकी है अब हम इसमें फ्रेश क्रीम डालेंगे मैंने दो बड़ी चमच फ्रेश क्रीम डाला है अगर क्रीम आपके पास अविलेबल नहीं है तो दूद की मलाई को मिक्स करके डाले मिला दे इसे अब हम इसमें पनीर क्यूब स्टैलेंगे ये देखे ग्यास का फ्लेम यहाँ पे लो ही रखा है मैंने मिक्स कर दे उसे अच्छी तरह ताकि जो पनीर है वो ग्रेवी के बीतर जाए ये पनीर मिला दिया अब दरम मसाला डाल दे यहाँ पे गरम मसाला को भी मिला दे पनीर और ग्रेवी में बस ये गरम मसाला रखे reuni याए पैन को गवर कर दे और एक मिनट के लिए और पका दे लो फ्लेम पे एक मिनट बाद हम पैन का धकन ध़्टाएंगे ये देखी, ये सारे मसाले, पनीर वगेरा ग्रेवी में अच्छी तरह मिक्स हो गया है और ये हमारा शाही पनीर तियार हो गया है, आप देख सकते हैं, गैस को आफ करते सर्फ करने के लिए हम इसे एक प्लेट में निकाल देंगे और आप चाहे तो इसे ऐसे ही सर्फ करें या फिर अगर आप इसे थोड़ा शाही लुप देना चाहते हैं, तो ऐसे बादाम और फिर थोड़ा सा कैश्यू डाल दे और थोड़ा सा केसर उसके उपर रखके आप इस शाही पनीर को गर्मा गरम रोटी पूड़ी पराठी या किसी के साथ सर्फ करें अगर आपको मेरे रेस्पी अच्छी लगेगी तो प्लीज आप मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें